इनके लाइन है, गोदी में लेके जनी खोदी ए जीजा जी, हट जैबू का तू कोरा में का बाटू जैबू जी, एक बेर छुए दनी तेज है अपना हमरा के अंतर नईखी देखे बा, अरे ना ए जीजा जी अभी हम बच्चा बानी जी। इसी bihar में जब दुनिया के सबसे बड़े खेल टूर्नामेंटों में एक महिला एशियाई hockey के गाने की संस्कृति को दिखाने के लिए अगर कुछ बचता है तो वह है अश्लील गाने। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar को आखिर कौन बदनाम कर रहा है? क्या bihar के अफसर ही चाहते हैं कि bihar की पहचान अश्लील गानों से पूरी दुनिया के सामने आए? वह bihar जहां एक चार दिन पहले ही जब उसकी स्वर कोकिला शारदा सिन्हा का निधन होता है तो लोग श्रद्धांजलि देते हुए क्या क्या नहीं कहते हैं, अपनी अस्मिता, अपनी पहचान और किन किन बातों का जिक्र शारदा सिन्हा के साथ नहीं किया जाता है। लेकिन उसी bihar में जब दुनिया के सबसे बड़े खेल टूर्नामेंटों में एक महिला एशियाई hockey चैंपियनशिप का आयोजन होता है तो वहां bihar की पहचान, bihar के गाने की संस्कृति को दिखाने के लिए अगर कुछ बचता है तो वह है अश्लील गाने, जिसमें वही चोली, वही जीजा, वही साली, वही लहंगा और उसी के ऊपर सब कुछ खत्म हो जाता है। जी हाँ, राजगीर में जहां 6 देशों के महिला एशियाई hockey चैंपियनशिप की प्रतियोगिता चल रही है, वहां चीयर्स लीडर भी नचाए जा रहे हैं। तो चीयर्स लीडर्स के सामने नचाने के लिए जब bihar के भोजपुरी गानों का तड़का लगाने की बारी आई तो आयोजकों के जेहन में जो गाने आते हैं उनके बोल सुन करके आपके भी कान में मानो गर्म शीशे घुल जाएंगे। आपको भी लगेगा कि क्या bihar की ऐसी ही पहचान है। तो सबसे पहले मैं आपको उन गानों के बोल भी जरा सुना देता हूं और उसके बाद आप महसूस कीजिएगा कि bihar को इस पर गर्व करना चाहिए या शर्म करना चाहिए। गानों की अश्लीलता को आप इन लाइनों से ही समझ सकते हैं। इनके लाइन है, गोदी में लेके जनी खोदी ए जीजा जी, हट जैबू का तू कोरा में का बाटू जैबू जी, एक बेर छुए दनी तेज है अपना हमरा के अंतर नईखी देखे बा, अरे ना ए जीजा जी अभी हम बच्चा बानी जी, कुछ गड़बड़ ना करी उमरिया के कच्चा बानी जी, खुश करना तू मन मोरा खुश करो ना, बाटे बहुते बेचैनी महसूस करना। तो bihar जिसकी पहचान अश्लील भोजपुरी गानों से पिछले कुछ दशकों में लगातार हुई है, उसी अश्लील गानों के एक फहरिस्त है जिसे बजा करके bihar की संस्कृति को, bihar के भोजपुरी गानों को अब अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर हमारे आयोजक दिखा रहे हैं और वह भी राजगीर में। और इन गानों को सुनने के बाद तो आपके भी जो शर्म है, शर्म से सिर झुक गया होगा, लेकिन शायद आयोजकों को यह समझ में नहीं आता है कि bihar की पहचान हम इसी से देंगे। और इसे लेकर के सोशल मीडिया पर भी लोगों ने काफ़ी सवाल उठाए हैं। सोशल मीडिया पर लोगों ने सवाल उठाते हुए पूछा है कि क्या Bihar के जो खेल के आयोजक हैं, Bihar के जो नीति निर्माता हैं, जो तमाम लोग इन आयोजनों को देख रहे हैं, वह यह नहीं देख रहे हैं कि कैसे Bihar में इस प्रकार की अश्लीलता अब अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी परोसी जा रही है। और इसी को लेकर के एक यूजर्स लिखते हैं कि दुखद है, Bihar के अधिकारी बेहतर संगीत का सेंस खो बैठे हैं, हैरत होती है, इसी राज्य ने हाल ही में शारदा सिन्हा को भावभीनी श्रद्धांजलि दी थी। वहीं एक दूसरे यूजर्स ने भी इन गानों पर आपत्ति जताते हुए लिखा है कि इंटरनेशनल अश्लीलता फैलाई जा रही है Bihar के द्वारा, यह शर्मनाक है, जो इस तरीके का गाना बजा रहे हैं उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। एक अन्य यूजर्स भी Bihar के लेकर के चिंता जताते हुए कहते हैं कि पूरे Bihar और भारत का नाम बदनाम किया जा रहा है। नीतीश चचा जी स्टेडियम वाले देख लीजिए, क्या हम विश्व के पटल पर भोजपुरी संस्कृति और संगीत को विश्व तक पहुंचाने में ऐसे फूहड़ भोजपुरी गानों का ही इस्तेमाल करते रहेंगे? तो भोजपुरी गानों की अश्लीलता को लेकर के लगातार बड़ी बड़ी बातें की जाती हैं, चिंताएं जताई जाती हैं, लेकिन जब मौका और मंच होता है जहां हम अपनी संस्कृति को बेहतर तरीके से परोस सकते हैं, जहां चंद दिनों पहले ही शारदा सिन्हा को लेकर के हम आंसू बहा रहे होते हैं, वहां इन मंचों पर जब बेहतर गाने को परोसने की बारी आती है तो हम तनी खोदी न जीजाजी, जरी कुबुलाई न जीजाजी, इन तक ही अपने आप को सीमित किए हुए हैं। आप भी कमेंट बॉक्स में अपनी चिंताएं या फिर आपको क्या अच्छा लगता है जरूर पेश करें।